कस्यापि तात धन्यस्य लोकचेष्टावलोकनात् जीवितेच्छा बुभुक्षा च बुभुत्सोपशमं गताः। नमस्कार मित्रों, ये जो श्लोक है ये अष्टावक्र गीता के 9वें अध्याय का दूसरा श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, कस्यापि तात धन्यस्य, अर्थात हे पुत्र, क्या किसी की भी समृद्धि की लोकचेष्टा अवलोकनात्, अर्थात लोगों की चेष्टा अवलोकन से, जीवितेच्छा बुभुक्षा च, अर्थात जीवन जीने की इच्छा की भूख और बुभुत्सोपशमं गताः, अर्थात कौतूहल के निवारण को गए हैं। तो यहाँ पर अष्टावक्र जनक महाराज से कहते हैं कि हे पुत्र, तुम यदि लोगों की चेष्टा का अवलोकन करो, संसार में देखो कि लोग किस प्रकार से चेष्टा करते हैं, तो क्या तुमने कभी देखा है कि किसी भी व्यक्ति की समृद्धि की या जीवन जीने की इच्छा या उसकी भूख या उसके मन में जो ज्ञान को प्राप्त करने का कौतूहल है उसका कभी निवारण हुआ है? तो यहाँ पर मूलतः अष्टावक्र जो है वो जनक महाराज से यह ही कह रहे हैं कि इस संसार में जब आप देखते हैं कि लोग किस प्रकार की चेष्टा और अवलोकन करते हैं तो उससे वास्तव में वो कोई प्राप्त नहीं करते। अर्थात हम यहाँ पे स्वयं की चेष्टा से यदि कुछ करते हैं तो उससे हम वास्तव में कुछ प्राप्त नहीं कर सकते हैं, ऐसा यहाँ पे अष्टावक्र कह रहे हैं। अर्थात ईश्वर की प्राप्ति जो है वह किसी क्रिया से नहीं होती है, क्रिया प्रधान नहीं है वो, क्योंकि यदि वह क्रिया प्रधान होती तो फिर वह हमारी क्रिया के नीचे आ जाती। अर्थात ईश्वर जो है वो हमारी क्रिया के क्षेत्र में आ जाता कि भाई हम क्रिया करेंगे तो हम ईश्वर को पा लेंगे, तो फिर ईश्वर में और किसी वस्तु में कोई भेद नहीं रह जाएगा। जैसे आप किसी वस्तु को प्राप्त करते हैं तो इस वस्तु को प्राप्त करने के लिए आप चेष्टा करते हैं। आपको मान लीजिए कि कुछ भोजन चाहिए तो आप जो है आप आटा लेकर के, दाल लेकर के आप भोजन बना सकते हैं क्रिया करके, और आप भोजन को प्राप्त कर सकते हैं। तो ये जो चेष्टा के द्वारा हम भोजन प्राप्त करते हैं, ये हम भोजन को प्राप्त करने के लिए तो कर सकते हैं, किंतु ईश्वर को हम ऐसे चेष्टा के द्वारा प्राप्त नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि यदि हम ईश्वर को इस प्रकार से चेष्टा द्वारा प्राप्त करने लगे तो ईश्वर भी फिर एक वस्तु है, ईश्वर फिर हमसे नीचे हो जाएगा, क्योंकि हम अपने प्रयास से प्राप्त कर सकते हैं। इस संसार में हर वस्तु को हम अपने प्रयास से प्राप्त कर सकते हैं, और वस्तु को प्रयास से प्राप्त करने में हमको क्या चाहिए होता है? एक तो हमें श्रम करना होता है, दूसरा हमें समय लगाना होता है। और ईश्वर को यदि हम ऐसे श्रम से और समय से प्राप्त कर लें तो ईश्वर स्वयं श्रम और समय के बंधन में आ जाएगा, वह उसके नीचे आ जाएगा, वो उसके नियंत्रण में आ जाएगा। परंतु ऐसा है नहीं, ईश्वर तो सर्वोच्च सर्वोच्च तत्व है, तो वह हमारी चेष्टा से कैसे हमारे नियंत्रण में आ सकता है? हो ही नहीं सकता ऐसा। वो यहाँ पे कह रहे हैं कि भाई तुम यदि देखो लोगों की चेष्टा देखो तो लोग चेष्टा में करते हैं तो क्या धन को प्राप्त करने का प्रयास करते हैं, ठीक है प्राप्त कर लेते हैं, पर उसमें उनकी संतुष्टि नहीं होती, वो और धन प्राप्त करने का प्रयास करते हैं अपनी चेष्टा से। यदि उनको जीवन जीने की इच्छा ही देख लीजिए आप, जीवन जीने की इच्छा किसकी समाप्त होती है? हर कोई व्यक्ति ये चाहता है कि मैं बस जीता ही रहूँ, जीता ही रहूँ, जीता ही रहूँ। वो भी वास्तव में आप देखिए कि वो क्रिया के उसमें ही आ जाता है कि ऐसा तो हो नहीं सकता वास्तव में कि आप बस जीते ही जाएं पूरे समय। या जो भूख होती है, हमारी भूख कहाँ नष्ट होती है? आप खा लीजिए फिर थोड़े समय बाद फिर भूख लग जाएगी, फिर कुछ खा लीजिए फिर कुछ भूख लग जाएगी, तो वो संतुष्टि हमें मिल ही नहीं पाती उसमें। और संतुष्टि वास्तव में है क्या? संतुष्टि ईश्वर ही तो संतुष्टि है ना। जब तक हम ईश्वर को नहीं प्राप्त करेंगे तब तक हम संतुष्ट नहीं होंगे, हो ही नहीं सकते हैं संतुष्ट। आप संसार में कितना भी कुछ भी प्राप्त कर लीजिए, आप संतुष्ट नहीं होंगे। ये जो हमारी स्थिति है कुछ ऐसी है कि जैसे आप एक द्वार से जो है एक कमरे में घुसे हैं और फिर आप भूल जाएं कि मैं किस द्वार से कमरे में घुसा था, और वहाँ पे बहुत सारे अलग अलग द्वार, और आप हर द्वार को खोल के, हर नकली नकली द्वार जो है उनको खोल के आप सोचें कि मैं बाहर निकल जाऊँ। तो यहाँ पे लोग इसी प्रकार की चेष्टा करते हैं कि मैं अमर हो जाऊँगा, सारे समय जीता रहूँगा तो मैं ईश्वर को प्राप्त कर लूँगा। वो हो नहीं सकता। मैं बहुत सारा धन प्राप्त कर लूँगा, बहुत सारी शक्ति प्राप्त कर लूँगा तो मैं ईश्वर को प्राप्त कर लूँगा, हो नहीं सकता। वो संतुष्टि नहीं मिल सकती। तो संतुष्टि ही तो ईश्वर है ना, और संतुष्टि जो है वह हम इन सब से प्राप्त नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि संतुष्टि हम अपने वास्तविक स्वरूप को प्राप्त करके ही प्राप्त करेंगे, जो कि ईश्वर स्वरूप है। हमें संतुष्टि वहीं मिलेगी जब हम अपने आप को जो हम हैं उसको हम प्राप्त कर लें, और वो है हमारा ईश्वर स्वरूप। और ईश्वर जो है वह अनंत है, वह कोई सीमित नहीं है। क्रिया करके आप केवल सीमित को प्राप्त कर सकते हैं, आप असीम को नहीं प्राप्त कर सकते। असीम को प्राप्त करने का केवल एक उपाय है आपके पास में, और वो ये है कि आप क्रिया के परे चले जाएं। आप ये जान लें कि क्रिया से कुछ नहीं होगा। देखिए, जैसे आप ये देखिए कि आप संपत्ति यदि इकट्ठा करना चाहते हैं तो आप संपत्ति जो है कभी भी असीम संपत्ति नहीं इकट्ठा कर सकते, लेकिन आप त्याग यदि करें तो त्याग आप असीम कर सकते हैं। आप असीम त्याग ऐसे कर सकते हैं कि आप सब कुछ त्याग दीजिए। आप कह सकते हैं ना मैं सब पूरे संसार को त्यागता हूँ, तो आपने पूरे संसार को त्याग दिया तो आपका त्याग तो असीम हो गया। परंतु आप बोलेंगे मैं पूरे संसार को जीत लूँगा, तो वो हो नहीं सकता। आज तक कोई नहीं जीत सका, आगे भी कोई नहीं जीत सकेगा। तो वो वाली बात है कि आपको यदि अनंत को प्राप्त करना है तो उसके लिए केवल आप त्याग ही कर सकते हैं, वह ही केवल एक क्रिया है जिसके द्वारा आप वो कर सकते हैं। हालांकि वो भी वास्तव में क्रिया नहीं है, वो भी क्रिया नहीं है, क्योंकि आप का कभी वो है ही नहीं वास्तव में। तो आप त्यागेंगे भी क्या? संसार जब आपका है ही नहीं तो आप उसे त्यागेंगे भी कैसे? आप त्याग भी नहीं सकते हैं उसको। तो वो क्रिया भी वास्तव में है नहीं, केवल आपको समझाने के लिए जो है ये बोला जाता है कि अच्छा आप कुछ मत कीजिए, केवल त्याग से जो आप प्राप्त कर सकते हैं। किंतु वास्तव में आप त्याग भी नहीं सकते, क्योंकि त्यागेगा तो व्यक्ति उसको ना जो उसका होगा। जब आपका है ही नहीं कुछ तो आप क्या त्यागेंगे?
तो इसलिए ईश्वर की प्राप्ति जो है वो क्रिया प्रधान नहीं है। ईश्वर की प्राप्ति जो है वह केवल ईश्वर की कृपा से ही होती है और हम केवल इतना कर सकते हैं कि ईश्वर की कृपा को अपनी ओर आकर्षित करने का प्रयास करें। अब वो कब हम पे होगी उसका हमें नहीं पता है, वो तो ईश्वर ही जानते हैं कब होगी उन पे। तो यहाँ पे थोड़ा भाषा में जो है ना वो परस्पर विरोध वाली बात हो जाती है कि त्याग यानी क्रिया भी कर रहे हो लेकिन नहीं भी कर रहे हो, क्रिया करनी भी है किंतु नहीं भी करनी है, तो इस प्रकार की स्थिति हो जाती है। किंतु इस बात को समझिए कि ईश्वर की प्राप्ति क्रिया प्रधान नहीं है। इसलिए यहाँ पे अष्टावक्र बोल रहे हैं कि तुम लोक में अवलोकन करके देख लो, तुम यही पाओगे कि कोई व्यक्ति जो है कभी क्रिया करके संतुष्ट हो नहीं पाया है। कोई भी क्रिया कर लेगा उससे संतुष्ट नहीं हो पाया, क्योंकि वो संतुष्ट हो ही नहीं सकता। व्यक्ति जो है वह संतुष्टि केवल तभी प्राप्त करेगा जब वह इस बात को जानेगा कि भाई मेरे करने से नहीं होगा, यहाँ पे मेरे करने से मेरे हाथ की बात ही नहीं है ये सब कुछ। क्योंकि जैसे ही आप ये सोचते हैं कि मेरे हाथ की बात है तो आप में फिर एक अभिमान आ जाता है कि देखो मैंने ऐसे ऐसे कर लिया। जबकि जैसे ही आप वो अभिमान आपके भीतर आएगा कि मैंने ऐसे ऐसे कर लिया, वैसे ईश्वर गए आपके हाथ से, तो आपके अंदर वो अभिमान नहीं आना चाहिए, परंतु आपके अंदर वो कामना भी होनी चाहिए कि आप करें। तो ये थोड़ी सी एक, जैसे कहते हैं ना, उसमें बोला गया है, कठोपनिषद में बोला गया कि तलवार की धार पे चलने वाली बात है। तो ये बिल्कुल तलवार की धार पे चलने वाली बात है कि आपको क्रिया करनी भी है, नहीं भी करनी, आपको त्याग करना भी है, नहीं भी करना। आप ऐसे समझिए इसको आप कि आपके हाथ की बात नहीं है, आप नहीं प्राप्त कर सकते स्वयं की क्रिया से, किंतु तब भी आप क्रिया उचित कीजिए ताकि आप ईश्वर की कृपा अपनी ओर आकर्षित कर सकें। और जब आकर्षित करेंगे तो ईश्वर आपको ऐसा ज्ञान दे देंगे कि आप अपने वास्तविक स्वरूप को समझ पाएंगे और आपको ये पता चलेगा कि अच्छा ये तो मेरे पास सदा से ही था, कभी ऐसा समय था ही नहीं जब ये मेरे पास नहीं था। तो वो वाली बात है यहाँ पे, तो थोड़ी सी टेढ़ी बात है, किंतु आशा करता हूँ कि मैंने आपको समझा दिया होगा, कुछ आपको संकेत दे दिया होगा यहाँ पे। तो वही संदेश था यहाँ पे। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।